आपको जब भी कोई काम करना पड़े ना, जैसे आप अपने दुकान में अपने गद्दी पर आकर बैठे हैं, तो पहले तो दुकान में घुसते ही भगवान को मन मन में याद करते हुए कि अपनी कर्म भूमि में जाने लगा हूं और ये आपकी कृपा से ही मुझे प्राप्त हुआ है। यहां से मैं धन भी कमाऊं, धर्म भी कमाऊं, यशस्वी बनूं, पर जिंदगी में मेरी प्रसन्नता भी रहे, भगवान मुझे आशीर्वाद दे। तेरी नौकरी में हूं, अपना कर्तव्य अच्छे से निभाऊं। और अपनी दुकान को भी इतने आनंद से देखना चाहिए कि आप अपने अंदर की सारी ऊर्जा, पवित्र ऊर्जा, पॉजिटिव एनर्जी सारी अपनी दुकान पे डालिए और फिर अपने गल्ले के पास जहां आप बैठते हैं वहां भी प्यार से उसे देखिए, जिससे आपकी समृद्धि बढ़े और खुशी खुशी अपना काम करें। भगवान का नाम लेकर जैसे आपने शुरुआत की तो सबसे पहले वहां देखिए कोई नेगेटिविटी तो नहीं है। नकारात्मकता होती है, धूल मिट्टी कूड़ा कचरा, बेकार की बातें करने वाले लोग। कुछ लोग तो वहां पर भी अपने वही लड़ाई झगड़े वाली चीजें टीवी पे चला के बैठे हुए होते हैं। वहां बैठिए आप, अगर कोई bhajan संगीत वाला धीमी धीमी आवाज आ रही है तो आए, जिससे मन में ताजगी बनी रहे। लेकिन पूरा ध्यान अपनी डायरी लेकर अच्छी प्लानिंग बनाइए, ग्राहक सामने है, ग्राहक के साथ अच्छा व्यवहार कीजिए और आपके जो नौकर चाकर साथ में काम कर रहे हैं उन्हें अपनी ताकत बनाओ, प्रशिक्षण दो, सिखाओ, काम का तरीका बताओ। और सबके चेहरे पर एक ही चीज रहनी चाहिए, अगर लक्ष्मी को आमंत्रित करना है तो लक्ष्मी जी ताजगी में आती हैं, प्रसन्नता में आती हैं, मधुरता में आती हैं। ताजे खुद भी बने रहिए, अपने लोगों को भी तरोताजा बनाएं, उनके चेहरे पर मुस्कुराहट लाएं और उन्हें बात करने का तरीका समझाएं। जितना मीठा बोलेंगे और किसी से झगड़ा नहीं करेंगे। ग्राहक अगर कोई नाराज होकर कोई चीज़ फेंकने भी आ गया, बिल्कुल शांति से उसकी चीज़ वापस लो और उसको संतुष्ट करके भेजो, क्योंकि एक ग्राहक आपसे खुश होकर जाएगा, हजार को लेकर आएगा, और अगर नाराज होकर गया तो हजार को तोड़ के भी जाएगा। उस समय लगेगा कि आज तो घाटा ही घाटा है, चीज फेंक के जा रहा है। आप साइकोलॉजी को जब समझते हैं, ग्राहक को अपना बनाना चाहते हैं कि उसको सिर्फ माल ही नहीं बेचो, उसका दिल जीतने की कोशिश करो कि वो आपका अपना हो जाए और उसको ये लग जाए कि यहीं आना चाहिए, आदमी बहुत अच्छा है।
कि तब जब आप ये काम कर रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि आपको ट्रिक भी आती है, कला भी आती है, लेकिन आपकी कोशिश क्या है? मेरा ग्राहक मेरे से जुड़ा रहे, मैं उसे लूटने के लिए नहीं बैठा हूँ, उसे अपना बनाने के लिए बैठा हूँ। उसका भी भला हो, मेरा भी भला हो, तो कहता है कि उसके बाद आप समृद्ध होते हैं, अनेक आपकी तरफ आते हैं। और जो लड़ाई झगड़ा करने में तैयार हो जाएं, वो कहते हैं ना कि दुकानदारी नरमी की, जितना दुकानदार नर्म होगा दुकानदारी बढ़ेगी। दुकानदारी नरमी की, राजकारी गर्मी की। प्रशासन प्रशासन चलाना सख्त होना पड़ेगा, भले ही कोई प्रदर्शन कितना भी कर ले। अगर ये प्रदर्शनों में घबरा गए ना, फिर आप राज नहीं कर सकते। राजकारी गर्मी की, दुकानदारी नरमी की, दलाली बेशर्मी की। दलाली करनी हो तो बेशर्म होना पड़ेगा, नहीं तो पैसे देगा ही नहीं कोई भी। तो जब आप भगवान का ध्यान करते हुए और अपनी दुकान पर आकर बैठे, खिले हुए बैठे, शांत बैठे हैं, मधुरता से बैठे हुए, मुस्कुराहट चेहरे पर है, व्यवहार मधुर है, और अगले व्यक्ति के साथ आप कम बोलते हैं, उसको बोलने का मौका देते हैं, तो उसके बाद क्या होता है कि समृद्धि आपकी तरफ आ रही है। विचलित रहे ना मन, भ्रमित रहे ना मन, एकाग्र रहे मन, शांत रहे मन, और फिर कर्म किया जाए, वो कर्म तुम्हें बहुत आगे लेकर जाता है। बड़े लोगों की बात देखने को यही मिलती है कि उन्हें दुनिया ने हिलाने की, डुलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो विचलित कभी नहीं हुए, अपना काम करते चले गए। और उन्हें देखकर हैरानी होती रही दुनिया को, ये किस तरह के लोग हैं, इनको इतना तनाव, दबाव सब कुछ दिया गया, वो बड़प्पन अंदर से आता है आपके। क्योंकि मैं उदाहरण नहीं देना चाहता, हजारों उदाहरण हैं। वो सफल ही इसलिए हुए। इसलिए आप हर दिन ट्रेंड कीजिए, अपने आप को प्रशिक्षित कीजिए। कोई आपको विचलित करता है, शांत रहने की कोशिश करिए। दूसरी बात, गुस्सा दिलाए, आप उसकी दवाई का इस्तेमाल जो वो कर रहा है ना आपके ऊपर, टैबलेट दे रहा है आपको गुस्से की, उसे बेकार कर दो। कोई आदमी आपको निराश करने के लिए तरह तरह की बातें कर रहा है, असर मत होने दीजिए, बल्कि उस समय और अपने आप को तैयार करो कि इनके बहकाने से, इनके जोश दिलाने से, इनके भड़काने से मुझे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, मेरी राह ऐसे ही चलेगी और हमने ऐसे ही आगे बढ़ते जाना है।
सब तरह के प्रयोग होते हैं ना। और जो आप लोग देखते हैं कि भगवान परीक्षा लेते हैं किसी की, तो परीक्षा भी तो ऐसी होती है। और ये भी कहा जाता है कि भगवान की सेक्रेटरी माया है। माया जो है वो सबसे पहले परीक्षा लेती है कि अगर कोई आदमी यहाँ से चलकर यहाँ तक पहुँच गया है और भगवान के निकट ही पहुँचने वाला, सीढ़ी चढ़ने ही वाला उसके धाम में, तो माया बीच में आ जाएगी और वो आकर उसे उलझा देगी और परीक्षा लेगी। अगर उन परीक्षाओं में व्यक्ति खरा उतर गया और किसी लालच में नहीं आया, क्रोध में नहीं आया, काम विकार में नहीं फंसा, उसके बाद माया आकर हाथ जोड़कर स्वागत करती है और कहती है कि आपका स्वागत है परमात्मा के साम्राज्य में, क्योंकि आप सब परीक्षाएं पास करके आ गए।